bihar के नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने एक बार फिर से आरोप लगा दिया है। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव के बाद जिस तरीके से tejashwi yadav ने आरोप लगाया था कि बूथों में हेरफेर हुआ है, तो अब चुनाव से पहले दो सीटों पर उपचुनाव है और उससे पहले एक अधिकारी का नाम लेकर उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आरोप लगाया है। बात करेंगे जेडीयू के प्रवक्ता हैं abhishek jha उनसे कि आखिरकार फिर से आरोप लगाया गया है, चुनाव है और आरोप लगा दिया गया है।
कि tejashwi yadav जी ने जिस तरह से आज प्रेस वार्ता की है और जिस तरह के अनर्गल प्रलाप किए हैं, अनर्गल बातें कही हैं, इससे दिखता है कि वो अंदर से कितने कमजोर हैं। हम लोग तो पहले से भी कह रहे थे कि भाई उनमें आत्मविश्वास की कमी है। आत्मविश्वास की कमी है इस बात से साबित होता है ना कि एक तरफ उन्होंने कहा कि भाई लालू प्रसाद यादव जी दिल्ली में रहे, patna में रहे, पार्टी मजबूत है। लालू प्रसाद यादव जी की महत्ता को दरकिनार किया उनके सुपुत्र tejashwi yadav ने, और दूसरी तरफ अपने बीमार और सजा याफ्ता पिता को लेकर जाते हैं चुनाव प्रचार में, और तब जाकर वहां लंपट राजनीति का प्रदर्शन होता है। आप मीडिया के साथ ही वहां गए थे कवर करने के लिए। जनता दहशत में आ चुकी है, जनता ने निर्णय ले लिया है कि इन लोगों को मौका नहीं देना है।
आप कह रहे हैं कि जनता दहशत में आ गई है और tejashwi yadav तो कह रहे हैं कि सरकार से लोग थक चुकी है और उब चुकी है।
जनता ने अपना जनादेश नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में दिया, आप कह रहे हैं कि उब चुकी है सरकार। अरे आपका तो काम ही है भ्रम फैलाना। आपने क्या कहा कि एबीसीडी का ज्ञान नहीं है नीतीश कुमार जी को? आपके बारे में नहीं पता है कि नौवीं भी ठीक से पास किए हैं कि नहीं किए हैं। नीतीश कुमार जी ने अपनी शिक्षा दीक्षा जहां से ली है, patna साइंस कॉलेज से, bihar कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग जो एनआईटी patna बन चुका है, वहां का मुंह आपके परिवारजनों ने देखा भी है कि नहीं देखा है वो आप पता कर लीजिएगा। तो आपका काम है कि आप ये सारी बातें करेंगे। जनता ने निर्णय ले लिया है, आपको यह बात महसूस हो चुकी है। कल प्रचार का शोर थम चुका था, फिर आप आकर यहाँ कह रहे हैं। आपकी स्थिति वैसी ही है tejashwi yadav जी, जो बच्चा पढ़ता लिखता नहीं है, एग्जाम सर पर होता है, उसको मालूम होता है कि मैं फेल हो जाऊंगा। अपने आप को बचाने के लिए एक्सक्यूज देना पड़ेगा ना, बस वही काम कर रहे हैं।
एक अन्य मार्ग की रिकॉर्डिंग है tejashwi yadav के पास। हालांकि उनका कहना है कि हम इस तरह की ओछी राजनीति नहीं करते हैं, लेकिन सबूत है हमारे पास।
राष्ट्रीय जनता दल ओछी राजनीति के लिए ही जाना जाता है। उनकी जो यूएसपी और टीआरपी है वो ओछी राजनीति ही है। अगर सबूत है सार्वजनिक करिए ना भाई, डर किसको लगा हुआ है? आपके बारे में मुझे जानकारी है, मैं सार्वजनिक नहीं करूंगा, मैं ओछी राजनीति नहीं करता हूं। अरे भैया गलत को गलत और सही को सही कहिए। तो tejashwi yadav जी, उनकी पार्टी ओछी राजनीति के लिए ही जानी जाती है। इनके पास कुछ तथ्य होते तो सार्वजनिक करते ही। अभी देखिए ना किस तरह के अनर्गल आरोप लगा रहे हैं। आप सरकार की छवि खराब करने की कोशिश करिए, होगा नहीं।
सवाल ये एक सवाल है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि चाहे तो वो हमको गोली मरवा सकते हैं, उसके अलावा और कुछ नहीं कर सकते। तो tejashwi yadav ने सवाल खड़े किए हैं कि गृह मंत्री,
अरे भैया गलत को गलत और सही को सही कहिए।
तो tejashwi yadav जी, उनकी पार्टी ओछी राजनीति के लिए ही जानी जाती है। इनके पास कुछ तथ्य होते तो सार्वजनिक करते ही। अभी देखिए ना किस तरह के अनर्गल आरोप लगा रहे हैं। आप सरकार की छवि खराब करने की कोशिश करिए, होगा नहीं।
सवाल ये, एक सवाल है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि चाहे तो वो हमको गोली मरवा सकते हैं, उसके अलावा और कुछ नहीं कर सकते। तो tejashwi yadav ने सवाल खड़े किए हैं कि गृह मंत्री कौन है, क्या उनको अपने ही पुलिस पर कोई भरोसा नहीं है?
tejashwi yadav जी अगर मानते हैं कि मुख्यमंत्री जी को गोली मरवाई जा सकती है तो दूसरी तरफ ये भी मानते होंगे ना कि उनके पिता गोली मरवा सकते हैं। अरे अगर मरवाई जा सकती है तो जो मार सकते हैं उनके बारे में भी कबूलेंगे ना। और जहां तक बात है आदरणीय मुख्यमंत्री जी की, तो उन्होंने राजद की उस संस्कृति को दोबारा उजागर किया है कि भाई इनके यहाँ क्या होता था, सत्ता संरक्षित अपराध फलता फूलता था, किसी की हत्या हो जाना बहुत आम बात हुआ करती थी, कार्रवाई नहीं हुआ करती थी, इनके लोग उसमें शामिल हुआ करते थे। तो वही संस्कृति न लाना चाहते होंगे लालू यादव जी, कोशिश कर लें, होगा नहीं।
क्या दोनों सीटों पर चुनाव है और जीत होगी एनडीए की?
इसमें कहाँ कोई शक है। वहाँ के मतदाता मालिकों ने पहले भी आशीर्वाद हमारे ही उम्मीदवारों को दिया था और इस बार के जो उपचुनाव हो रहे हैं उसमें भी मतदाता मालिक भारी मतों से हमारे ही उम्मीदवारों को जीत दिलाएंगे।
एक आखिरी सवाल है, tejashwi yadav ये बार बार कहते क्यों नजर आ रहे हैं कि bihar के मुख्यमंत्री बहुत शर्मीले मुख्यमंत्री हैं, लगातार इस बात को वो कह रहे हैं।
ओछी बातें कहना, हल्की बातें कहना, ये सब इनका परिचय है। आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने अपना पूरा जीवन लगाया है bihar के विकास के लिए, अपने परिवार के किसी इंसान को आगे बढ़ाया है आज तक। तो tejashwi yadav जी ने शर्म हया त्याग दी है। शर्म को भी शर्म आ जाएगी जब tejashwi yadav जी और लालू यादव जी की बातें सुनने को मिलेंगी, तो इनको बोलने दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ थे abhishek jha, जो सवाल थे हमने इनसे जाने हैं और आपने सुने हैं कि किस तरीके से तमाम सवालों के जवाब इन्हें इन्होंने दिया है। tejashwi yadav जिस तरीके से आरोप लगाए हो या उन्होंने कहा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बयान को लेकर, तो तमाम सवालों के जवाब हमने आप तक पहुंचाए हैं। news4nation के साथ नमस्कार।